हेलो गाइज इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे HDFC बेंक 2 wheeler लोन के वारे में और समझेंगे HDFC बेंक 2 wheeler लोन के फीचर, स्पेसिकेशन और इंटर्स रेट को और जानेंगे HDFC बेंक से 2 wheeler लोन कैसे अपलाई कर सकते हैं 2WILLER जा फिर बाइक परचेस करने के लिए आप HDFC बैंक से बहुत ही असानी से 2WILLER लोन ले सकते हो HDFC बैंक 2WILLER लोन के फीचर इस परकार से है HDFC 2WILLER लोन प्रोसेस ऑनलाइन है फूरा लोन प्रोसेस पेपरलेस्ट है आप अपनी जुरूत के हिसाब से लोन का EMI सेट करवा सकते हो लोन के लिए डाउन पेमेंट आपको 1,999 रुपे ही करना है HDFC बैंक एकाउंट होल्डर के लिए 2WILLER की कीमत का 100% तक फाइनेंस मिल सकता है आप HDFC बैंक से 2WILLER लोन ले सकते हो 12-18 महीनों के लिए HDFC 2WILLER लोन पे आपको competitive interest rate पेकरना होगा और मजूदा कस्टमर को interest rate पर 5,000 रुपे के आसपाथ benefit मिलेगा HDFC बैंक के मजूदा कस्टमर 2WILLER लोन को pre-approved करवा सकते हैं और बाद में कभी भी 10 सेकंड के अंदर आपके अकाउंट में पैसा आ जाएगा HDFC बैंक डेपसाइट के EMI calculator से आप अपने लिए 2WILLER लोन को बहुती असानी से प्लान कर सकते हो और उसके according EMI को भी असानी से चकाउट कर सकते हो HDFC बैंक 2WILLER लोन का eligibility इस परकार से हैं आपका salary class जाफिर self-employed होना जूरी है लोन लेने के लिए आपका age 21-65 साल के वीचिंग हो एक महीमे का minimum salary 10,000 होना जूरी है HDFC बैंक 2WILLER लोन का fee और charges इस परकार से हैं Interest rate है 14.5% से शुरू Loan processing fee है loan amount का 0.5% Documentation charges loan amount का 2% लग सकता है RC collection fees है 600 रुपे RTO charges as applicable है HDFC बैंक 2WILLER लोन के लिए आपको यह document submit करने होंगे Identity proof में आप दे सकते हो Water identity card, bearing license जाफिर passport जाफिर अधार card जाफिर नरेगा का job card भी दे सकते हो Address proof के लिए आप दे सकते हो Utility bill जैसे बिजली, गैस, पानी जाफिर टेलिफून का bill या फिर pension payment order जानी के PPO का भी copy दे सकते हो Government employees accommodation allotment letter का copy भी दे सकते है या फिर आप rent agreement का copy भी दे सकते हो Next income proof में आपको देना है तीन मीने का bank account statement अगर आप self employed हो तो आपको income tax return का latest copy देना है Next आपको तीन मीने का salary slip देना भी ज़रूरी है अगर आप नौकरी पेशा है HDFC bank back side पर latest loan offer चक करने के लिए Check offer के उपर click करेंगे तो आपके सामने as interface आएगा आपको आपके mobile number को OTP द्वारा verify करवाना होगा अगर आप HDFC bank के मजूदा graph है तब आपको login करना है और आपके mobile number पे latest loan offer का जानकारी आजाएगा Loan apply करने के लिए आप online request डाल सकते हो जा फिर nearest branch visit भी कर सकते हो Next ECB परकार की समस्या के हल के लिए या और जानकारी के लिए आप HDFC bank customer care toll free number के उपर contact कर सकते हो प्लीज आप comment में बताए HDFC bank 2 will alone के feature और specification आपको कैसे लगे है आपका experience HDFC bank 2 will alone के साथ कैसा रहा है प्लीज इस वीडियो को like करें और share करें और रोपी जैसी जलती प्लीज आप न करें सब्सक्राइब के साथ साथ notification वाले बेल को आल पर जरूर टिक करें जिससे आपको हमारे नए आने वाले latest वीडियो का notification सबसे पहले मिल सकते थेंक्यू गैट